हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? और इनकी हालत आज थोड़ी ठीक है, कल से बेटर है ये, ठीक है, नहीं हो? थोड़ा कल से तो ठीक हो ना? हाँ कल से ठीक है, कल ठीक हो जाएँगे। तीन दिन रहता है फीवर, पता है तुमको? नहीं ना? <laughs> इनको नहीं पता, इनका मुँह लटक जाता है, जैसे भी कुछ होता है वो लटक जाता है। और देव गया स्कूल, और जो है उसको सुबह में उठा कह रहा पैर में दर्द हो रहा है, लेकिन फिर उसको समझाए कि बेटा कल भी छुट्टी है, परसों भी छुट्टी है, तो फिर चला गया वो। और ये दो दिन से घर पे हैं, और आजकल मौसम ही ऐसे हो रहा है, सबकी तबीयत ख़राब हो रही है। और मेरा सारा काम हो गया है और मैं आधा घंटा रेस्ट कर रही थी। रेस्ट क्या, कुछ ऐसी चीज़ें ही कर रही थी, काम वाम, इनको दवाई देना, यही सब चल रहा है। तो अब जाऊंगी खा बनाऊंगी लंच, और लंच बनाने के बाद जो है फिर मैं जाऊंगी देवा को लेने के लिए। तो अभी टाइम है देवा को लेने में, उसकी एक बजे छुट्टी होती है, बारह पचपन पे होती है, तो मैं उससे पहले पौने एक निकल जाती हूँ। और अभी जो है टाइम है तो तब तक मैं बना लेती हूँ आलू की सब्ज़ी, आलू की ना, आलू की पूरी, वैसे आलू के मसाले वाली सब्ज़ी बना देती हूँ। और इनके लिए थोड़ी सी बनेगी दलिया, क्योंकि ये खाएंगे दल खिचड़ी नहीं
खिचड़ी दलिया मुझे अच्छा नहीं लगता, खिचड़ी ज़्यादा अच्छा।
तो खिचड़ी में भी फिर सारी सब्जियां डाल के बनाऊंगी। फिर इन लोगों को सब्जियां खाने में आजकल के बच्चों को पता नहीं क्या है। और कल मैंने घिस के बनाया था ना, थोड़ा सा देवा खाया था, और ये भी बहुत थोड़ा सा खाया था, बहुत ज़्यादा इतना सा खाया था। दो बार मैं कैसे भी करके इसको खिलाई मैं, फिर भी खा लिया था। ये था कि थोड़ा सा सब्जी गया, तो ये तरीका बहुत अच्छा है इन लोगों को खिलाने के लिए। तो अभी जा रही हूँ और थोड़ा सा अलग सब्जी भी बना दूँगी ताकि ये थोड़ा टेस्ट अलग हो, और ये खाएंगे खिचड़ी।
मैं कितना अजीब से दिख रहा हूँ टोपी के साथ।
<laughs> मैं अजीब से, तुम अजीब से ही हो तो अजीब दिख रहे हो। और आजकल के बच्चों को तुरंत जो है पैर में दर्द, सिर में दर्द तुरंत होता है। और मेरा हाथ ऐसे पकड़े पकड़े दर्द हो गया, तो मैंने <laughs> हाथ दर्द हो जा रहे हैं आजकल। <laughs> हैं, चलो, और मिलते हैं आप लोगों से और काम करते हुए, और देवा को भी लेके आएंगे, फिर आप लोगों से मिलवाते हैं। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ दम आलू। और दम आलू के लिए क्या होता है कि बच्चे आलू और पनीर यही सब पसंद करते हैं, तो आलू में दिमाग लगाना पड़ता है कि कैसे इन लोगों को खिलाया जाए। तो दम आलू मैंने कहा कि चलो थोड़ा अच्छा भी लगेगा, उसका टेस्ट भी चेंज हो। खैर उसको मैं कम ही दूंगी, लेकिन मतलब देवा भी आलू की सब्ज़ी खा लेता है इस वजह से। और यहाँ पे जो है मैं तो मीडियम साइज़ का प्याज ली हूँ और प्याज को अच्छे से छील के और फिर से इसको धो के और कट कर लूँगी। और क्योंकि मुझे अभी इसको कढ़ाई में वो करना है तो बड़ा बड़ा कट कर रही हूँ मैं। और इसको अच्छे से धो लेंगे और धो के और बड़ा बड़ा ही कट करेंगे, छोटा नहीं करेंगे। और उधर मीडियम साइज़ के मैंने, मीडियम के छोटे साइज़ के मैंने आलूओं को भी छील के रख लिया है बाउल में। और उसके बाद जो है उसमें भी अभी कुछ करना है। तो चलिए पहले इसके मसाले की मतलब तैयारी कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए आलू को फॉक से क्या कर रही हूँ ना कि मतलब उसमें वो कर दूँगी कि मसाले अंदर तक जाएँ और टेस्टी बने ये आलू। तो फॉक को जितना हो सके उतना कर दीजिए। और बहुत अच्छे से आजकल जो नए वाले आलू आ रहे हैं ना उसमें हो जा रहे हैं और एकदम छोटे छोटे मैंने लिए हैं जो छोटे साइज़ के आते हैं ना, अलग से नहीं लिया है, इसी आलूओं में से जो नए आजकल छोटे आ रहे हैं ना उसी में से मैंने ले लिया है। तो यहाँ पे सारे आलूओं को मैं ऐसे ही कर लूँगी और करके <clears throat> एक तरफ रख लूँगी। और यहाँ पे चल रही हूँ, अब रखूँगी कढ़ाई और कढ़ाई में डालूँगी मैं तेल। और तेल कोई भी डाल सकते हैं, रिफाइंड ऑयल हो या सरसों तेल हो। तो यहाँ पे मैं तेल डाल रही हूँ और उसके बाद मैं ना डीप फ्राई करूँगी। फ्राई मतलब वो नहीं करूँगी, इतने ही तेल में और इसको अच्छे से, क्योंकि आलू है ना तो आलू तल जाता है अच्छे से। तो यहाँ पे मैं इसको डीप फ्राई कर रही हूँ और बहुत अच्छे से आलूओं को तल लेंगे यहाँ पे उतने ही तेल में। तो देखिए कितने अच्छे से लाल लाल तल गए हैं आलू। तो ऐसे ही आलूओं को तल लेना है। और यहाँ पे मैं डालूँगी जीरा। और जीरा डालने के बाद मुझे याद आया ना कि तेल ज़्यादा है यहाँ पे, तो मैं थोड़ा सा तेल निकाल लूँगी, क्योंकि मुझे एकदम ऐसे लगा ना कि मसाला बनाने हैं, लेकिन फिर ध्यान आया कि नहीं अभी तो मसाला भूनना है, दो बार तेल पड़ेगा, तो मैं इसी में से निकाल ली। और यहाँ पे डाल रही हूँ कुछ गरम मसाले, जैसे एक दो छोटी इलायची, दालचीनी, काली मिर्च और उसके बाद जीरा, उसके बाद यहाँ पे तेज़पत्ता डाली हूँ, लाल मिर्च डाली हूँ। ये सब डालने के बाद जो है इसको थोड़ा भूनने के बाद हरी मिर्च और प्याज डाल दूँगी। और प्याज को बड़े बड़े ही काटी हुई हूँ मैं यहाँ पे। और यहाँ पे मेरे पास एक टमाटर है, तो टमाटर को भी अच्छे से कट कर लूँगी। और फिर डाल रही हूँ यहाँ पर लहसुन की कलियाँ। लहसुन कलियाँ मैं छील के रखी हूँ पहले से ही, तो वो डाल रही हूँ। अच्छा अदरक नहीं <clears throat> था, अदरक लहसुन का पेस्ट तो है लेकिन अदरक नहीं था, तो यहाँ पे अदरक तो बड़े बड़े काट के डाल दी। उसके बाद डाल रही हूँ यहाँ पे काजू थोड़े से, ग्रेवी थोड़ी अच्छी बननी चाहिए इस वजह से डाल हूँ काजू। और बच्चों को खाने हैं तो ये फ़ायदा भी करेगा। उसके बाद जैसे थोड़ा प्याज वगैरह काजू भुन गया, यहाँ पे डाल दी मैं टमाटर। और टमाटर मैं नमक नहीं डाल रही, चाहे तो इसमें नमक डाल के जल्दी से गला भी सकते हैं, लेकिन मैंने नमक नहीं डाला है। और इसको टमाटर को अच्छे से इसको भून के और अच्छे से भून लिया है। और अभी इसको निकाल के कर लेंगे ठंडा। और ठंडा होने के बाद इसको मिक्सर जार में अच्छे से बारीक से पीस लेंगे। और देखिए कितने अच्छे से सारे भून गए हैं ना, और बहुत अच्छे से भून के और तैयार हो गए थे। तो अब इनको हम ठंडा होने तक इंतज़ार करते हैं। और उसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने ठंडा होने के बाद इसको पीस लिया है। और पीसने के बाद जो है अब मैं वही वाला तेल डाल रही हूँ जो निकाला था।
और उस वाले तेल में जो है अब मैं जो ये पीसे मसाले हैं उसको डाल दूँगी और थोड़ा सा पानी डाल के जार में और फिर से डाल दी। और देखिए कितना अच्छा कलर लग रहा है ना, और खाने में भी इतना ही टेस्टी था। और यहाँ पे जो नॉर्मल मसाले, सब्ज़ी के मसाले होते हैं, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर या सब्ज़ी किचन किंग मसाला, हल्दी पाउडर, तो ये सब मैंने डाल दिया और डाल के उसी में भुन, ढक के भूनूँगी। और मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि दो मिनट में भुना है, लेकिन टाइम लगता है इसको भुनने में। थोड़ा सा मसाला जितना अच्छा भुनेगा उतनी ही अच्छी आपकी सब्ज़ी बनेगी। तो यहाँ पे जो है मैंने थोड़ी कसूरी मेथी डाला है और उसके बाद आलूओं को डाल के भून के पानी डाल के उसको पकने के लिए रख दिया है।
और मैंने आटा सुबह का ही बना रखा था, जब नाश्ता के लिए बनाया था तो मैंने आटा बना दिया, क्योंकि रोटी ज़्यादा नहीं बनानी थी।
तो बन गया मेरा दम आलू इस वजह से। और उसके बाद जो है यहाँ पे मैं फटाफट रोटी भी सेक लूँगी और मेरे और देवा के लिए और शांतनु के लिए मैं बाद में सेकूँगी, पहले उसको दलिया ही दूँगी बना के।
तो जी मैं देवा को लेके आ गई, अभी बैग यही है, कपड़ा चेंज हो गया है, अब जा रही हूँ कपड़े वगैरह रखूँगी इसके
अपने और देवा के लिए ही यहाँ पे रोटी।
आज है
और टिफ़िन उधर रखे हैं।
आज काम किया है।
हाँ और टिफ़िन क्यों नहीं फिनिश करते हो ये बताओ।
इंग्लिश लोटी फिनिश लोटी ने फिनिश किया आलू फिनिश किया।
आलू फिनिश किए और बिस्किट फिनिश किए हैं?
हाँ।
तो रोटी भी तो फिनिश करना चाहिए ना।
नहीं।
पराठे नहीं खाया है, आधा खाए हो?
हम्म,
हाफ़ पराठे खाए हो?
तो हाँ हाँ देखो।
हाफ़ खा लिए हो? अच्छा तो ये हाफ़ पराठे खा के आया है और मैं रोटी बना के गई हूँ तो अब बच्चों को थोड़ा सा रेस्ट करेंगे, उसके बाद बच्चों को खाना देंगे।
इतना खाया। अच्छा इतना खाया।
अच्छा फिनिश किया है भाई, फिनिश है ये, थोड़ा सा तो चल जाता है, कोई नहीं। <laughs> दिखा रहा है आप लोगों को कितना खाया और इसको ना सुबह जा नहीं रहा था, लेकिन बच्चे को अच्छा लगा है ना स्कूल में, गोलू मोलू को अच्छा लगा मेरे। और ये मुझे गोलू मोलू बोलता है कि आप मेरी गोलू मोलू हो, है देवा, आप मेरे गोलू मोलू बोलते हैं ना। और उसके बाद अब जा रही हूँ, शांतनु को दूँगी खाना और मुझे रखना है दलिया, तो पहले फटाफट दलिया रखते हैं, उसको देते हैं, उसके बाद जो है इनको खाना खिलाएंगे और बाकी के काम करते हैं।
दलिया।
तो मिलते रहिए।
तो ये खाना खाने के बाद का टाइम है, मैं आ गई हूँ और यहाँ सब्ज़ी बची है तो सब्ज़ी को निकाल लेते हैं। और निकालने के बाद पहले गैस क्लीन करते हैं, क्योंकि मतलब गैस क्लीन ना करो ना तो अजीब सा लगता है, तो मैं आराम भी नहीं कर पाऊँगी। पहले मैं गैस क्लीन कर लूँगी, उसके बाद ही बच्चों को लेके थोड़ा सा उनको, शांतनु स्कूल नहीं गए तो उनको पढ़ने भी बिठाना है, थोड़ा सा ठीक नहीं है, लेकिन ये है कि शैतानी करने से अच्छा है कि बुक वगैरह लेके थोड़ी देर बैठे। तो मैं उसको बुक लेके कहूँगी कि बैठो थोड़ी देर। और यहाँ पे मेरा गैस क्लीन हो गया, दो मिनट का काम होता है गैस क्लीन करना, तो पहले गैस क्लीन कर ली। और यहाँ पे देवा के देखिए चल रही है मस्ती। और <clears throat> यहाँ पे जो है ये लोग
मैं थोड़ा रजाई में कवर लगाना था तो ये देखिए इनका बैग वगैरह सब पड़ा था तो ये भी ठीक से कर दूँगी। और उसके बाद जो है मुझे लगानी है रजाई में कवर। तो यहाँ पे ना मैं ले आई जो कवर ना, वो इस रजाई की नहीं थी, वो दूसरी रजाई की थी। तो पहले मैंने मैंने नहीं देखा और मैं ले आई और उस वाली रजाई, इस वाली रजाई का कवर मिल ही नहीं रहा है कि वो कहाँ है। तो मैं ढूंढ ढूंढ के परेशान हो गई, नहीं मिला। अब देखेंगे फिर एक बार और अच्छे से दीवान में खोजेंगे, यही चक्कर पड़ता है, पूरे दीवान का गद्दा हटाओ, उसके बाद ढूंढो। तो मैं यहाँ पे नापी तो पता चला कि ये दूसरी रजाई का, ये छोटा है कवर। तो फिर अब पता नहीं ये है कि नहीं है, फट गया था, अब याद भी नहीं आ रहा मुझे। और यहाँ पे देवा अपना लेके टेडी और घूम रहा है। तो अब मैं जा रही हूँ दूसरा इसका कवर ले आऊँगी और दूसरी वाली रजाई ले आके लगा दूँगी। अच्छा इनको ना रजाई ओढ़ने में बड़ा अच्छा लगता है सर्दियों के दिन में, तो मैं निकाल दी।
हजार ले लो।
तो ये लगाने के बाद बच्चों को लेके थोड़ा सा पढ़ाने के लिए बैठाऊँगी यहाँ पे मैं।
हजार नहीं एक one billion two billion
आप ट्यूशन जाना है?
हम्म?
three billion नहीं four billion नहीं five
जाना है।
ठीक हो तो जाओ,
billion नहीं six तो
आप बताइए।
तुम बताओ ठीक हो क्या?
नहीं six नहीं seven नहीं eight billion नहीं nine billion नहीं ten billion nine billion twelve billion thirty billion thirty fourteen billion five fifteen billion five fifty
हम्म? तुम्हारा ठीक नहीं तो ऊपर है, मेरे करने से थोड़ी है। ठीक हो, अच्छा फील हो रहा है तो छोड़ दूंगी तुमको।
four. क्या क्या कूल।
तो यहाँ पे शांतनु पूछ रहे थे कि मम्मी मैं ट्यूशन जाऊँ क्या? मैंने कहा अच्छा फील कर रहे हो तो बताओ, मैं छोड़ दूँगी ले चल के, और तुम अगर फील कर सकते हो अच्छा तो जाओ। बोले कि नहीं मम्मी अभी आज नहीं कर रहा हूँ। और उनकी ट्यूशन वाली मैम भी मना करती है कि तबीयत ख़राब रहे तो मत आया करो, तो इस वजह से। और यहाँ पे मैंने दूसरी रजाई में लगा दी और इसको रख देती हूँ और इसको आप मुँह भी सिल लूँगी और वीडियो की एंडिंग भी यहीं साथ में करूँगी। पसंद आई हो तो लाइक।